साल दोहजार तईस कई बड़ी फिल्मों के लिए बहते दीन रहा सिधार तानंद की निर्देशन में बनी शारुक खान दिपिका पाद कुन फिल्म पठान हो या फिर संधीप रेड़ी वांगा की फिल्म एनिमल बॉक्स ओफिस पर इस साल बड़ी बड़ी ज़ंग देखने को मिली अब हम सब साल 2023 को अलविदा कहने की तरफ कदम रखते हुए नए साल में एंट्री करने के लिए विल्कुल तयार है साल 2024 के साथ ही दिपिका पाद कौन और रितिक रोशन की फिल्म फाइटर्स सिनमा गरों में रिलीज होगी कि फिल्म कब रिलीज होगी इस अपडेट को देने के साथ ही मेकर्स ने फिल्म का एक नया पोस्टर रिलीज कर दिया है अब तक मेकर्स फाइटर फिल्म में दिपिका पादुकोन से लेकर रितिक रोशन और करें सिंग ग्रोवर सहित कई स्टार्स के पोस्टे शेयर कर दिये थे इसके अलावा फिल्म के दो गाने और पहरा टीजर भी स्टार्स द्वारा रिलीस किया गया है जिसे देखने के बाद फैंस पहली बार बॉलिवूद डीवाद दिपिका पादुकोन और बॉलिवूद अक्टर रितिक रोशन की जोड़ी को देखने के लिए काफी एकसाइटिड हो गए हैं अब हाली में सिधात आनंद के निर्देशन में बनी फाइटर के लीड एक्टर रितिक रोशन ने अपने ओफीशियल एकस अकाउंट पर एक नया पोस्टर शेयर किया है जिसमें उनके साथ दिपिका पादुकोन और अनिल कपूर भी नज़र आ रहे हैं इस पोस्टर को देखते हुए फैंस के बेच यानी दुग नहीं हो चली है इस नए पोस्टर को शेयर करने के साथ ही रितिक रोशन ने ये भी बताया कि उनकी और दिपिका पादुकोन स्टारर फाइटर को सिनमा घरों में रिलीज होने के लिए बस एक महीना बाकी है उन्होंने पोस्टर के साथ मूवी का कैप्शुन शेयर करते हुए लिखा एर ड्रैगन में आप सब एक महीने में मिलने के लिए अपनी कमर कस ले फाइटर फाइटर में 25 जौनवरी 2014 को रिलीज हो रही है यह फिल्म सेवन्टी एथ गंड़तंत्र दिवस पर रिलीज होगी आपको बता दे की 25 जौनवरी की डेट सिधात आनत के लिए काफी लखी साबित हुई है उनकी लास्ट रिलीज फिल्म पठान भी इस थारी को ही रिलीज हुई थी जिसने बोक्स ओफिस पर 2023 में सबसे जादा कमाई करने वाली फिल्म बन का रेके तेहात लिखा था